हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं परमजीत आप लोगों का अपने चैनल Union Pathsala में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम सब मिलकर Hindi की क्लास करेंगे, ठीक है बच्चों। आज मैं आप लोगों के लिए Hindi की का की जो कविता आप लोगों के सामने लेकर के आई हूँ, जिसका नाम आप देख रहे हैं मिट्टी की महिमा। इस कविता को मैं C ICSE board के Class 6 के Hindi बुक के चैप्टर 1 से लेकर के आई हूँ। किस चैप्टर से लेकर के आई हूँ? चैप्टर 1 से लेकर के आई हूँ, ठीक है बच्चों। तो बच्चों चलिए आज हम मिट्टी की महानता, मिट्टी का क्या योगदान है हमारे जीवन में, उसके बारे में हम लोग इस कविता को पूरी तरह से पढ़ेंगे बच्चों, ठीक है। मिट्टी की महिमा कविता को लिखने वाले कवि का नाम शिव मंगल सिंह सुमन है, ठीक है, श्री शिव मंगल सिंह सुमन जी, ठीक है बच्चों। तो बच्चों कविता को पढ़ने से पहले हमें उसको लिखे जाने वाले जो कवि है, जिस इस कविता के का रच, की जिन्होंने रचना की है, उनके बारे में जानना, उनका थोड़ा सा परिचय जानना, ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है। ये हमें जान लेना बहुत हमारे लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा और हमारे लिए बहुत ही अच्छा होगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए बच्चों, कविता को पढ़ने से पहले सबसे पहले मैं आपको कवि का परिचय बता देती हूँ। कवि का परिचय क्या है, ठीक है। प्रस्तुत जो कविता है बच्चों आप लोगों के सामने, उस कविता का नाम है मिट्टी की महिमा, ठीक है। मिट्टी की महिमा नामक ये जो कविता है, इसको लिखने वाले, इसकी रचय रचना करने वाले कवि का नाम है श्री मंगल श्री श्री शिव मंगल सुमन जी, ठीक है। आ, इनकी कविताएँ कविताओं में बच्चों राष्ट्रीयता और नवजागरण के स्वर हैं, ठीक है। और उनकी जो शैली है वो गीति शैली है, ठीक है। Hindi साहित्य के कवियों में अपना स्थान बनाने वाले Hindi के मूर्धन्य कवि डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन आजीवन Hindi के साहित्य उत्कर्ष के लिए समर्पित रहे हैं, ठीक है। वे उल्लेखनीय रूप से Hindi साहित्य के प्रगतिशील धारा के अग्रणी कवि रहे हैं, ठीक है। तो चलिए आइए इनकी साहित्यिक यात्रा पर एक निगाह डालते हैं, निगाह डालने का प्रयास करते हैं। मैं आपको बता देती हूँ कि श्री शिव शिव मंगल सिंह सुमन जी का जन्म कब हुआ। 5 अगस्त 1945 को उत्तर प्रदेश के उन्नाव ज़िले में हुआ था, ठीक है। शिक्षा में उन्होंने एमए Hindi में, पीएचडी भी Hindi में ही की और उच्च उपाधि तक बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की थी, ठीक है। समझ में आ गया बच्चों यहाँ तक? चलिए बच्चों, बहुत ज़्यादा बातें ना जानते हुए इतनी सारी बातें जान लेना आपके लिए काफ़ी होंगी। कविता को पढ़ने से पहले कविता को लिखने वाले जो रचयिता हैं, जो कवि हैं, उनका थोड़ा सा परिचय हमें जान लेना चाहिए हमेशा से। चाहे आप किसी भी कविता को पढ़ रहे हों, किसी भी कहानी को पढ़ रहे हों, उसकी रचना करने वाले को जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि बच्चों मान लीजिए कि कोई बच्चा है, अगर आप उस बच्चे को देख रहे हैं तो आप जानना चाहेंगे ना वो बच्चा कहाँ से आया है, कहाँ का रहने वाला है, उसके माता पिता का क्या नाम है।
उसी तरह से कविता भी एक मान लीजिए कि एक बच्चा है, एक बच्चे का रूप है और उसकी रचयिता करने वाला ही उसका कर्ता धर्ता है और उसका अभिभावक के रूप में वो सामने आता है। तो अभिभावक के बारे में जानना तो अति आवश्यक है, है ना बच्चों? इसीलिए मैंने आपको इस बारे में बताना ज़रूरी समझा। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग कविता को शुरू करते हैं। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि कविता का नाम है मिट्टी की महिमा। इस संसार में और कोई अजर मजर हो ना हो, मिट्टी में यह गुण अवश्य है बच्चों कि यह मिट्टी ही है जिससे घर भी बनते हैं, खेत भी, खलिहान भी, चूल्हा भी और खिलौने भी। ठीक है, जब तक ये हमारे उपयोग में आते हैं हमारा काम साधते हैं। जब कभी ये टूट फूट जाते हैं तब फिर से मिट्टी ही बन जाते हैं। अपना आकार उनका किसी भी ढांचे में आप ढाल दीजिए उसको, वो टूटने के बाद फिर से वो मिट्टी का ही रूप ले लेते हैं। आइए जाने तो मिट्टी में यह और ऐसे अन्य क्या-क्या गुण हैं। बच्चों, आज हम मिट्टी की क्वालिटी को, मिट्टी के व्यवहार को, मिट्टी के गुणों को इस कविता के माध्यम से जानने का प्रयास करेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए मैं आपको एक एक चार चार लाइन, तीन तीन लाइन, दो दो लाइन कर करके पढ़ पढ़ के उसका अर्थ, उसका सारांश अच्छी तरह से समझाते हुए आगे बढ़ूंगी। आप अच्छी तरह से समझने का प्रयास कीजिए। ठीक है बच्चों, कविता पढ़ने में बहुत ही आनंद आएगा। अगर आप इसे ध्यान से सुनेंगे तो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। video को के साथ आप अंत तक बने रहिए, पूरी video को पूरी तरह से आप एकदम लास्ट तक देखिए, तभी आपको इस कविता को आप समझ पाएंगे। अगर मान लीजिए आप स्टार्टिंग का दो लाइन तीन लाइन सुन लेते हैं और उसके बाद बात का नहीं सुनते, फिर बीच का छोड़ के फिर बात का सुनते हैं, तो वो लिंक जुड़ा हुआ नहीं मिलेगा आपको और उसका अर्थ समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू कर लेते हैं। कविता का भी परिचय में मिट्टी के बारे में बताया गया है बच्चों। कविता में मिट्टी के, के विश्वास के बारे में बताया गया है कि मिट्टी को अपने ऊपर कितना विश्वास है। ठीक है, तो चलिए अब मैं स्टार्ट करती हूँ। क्या लिखा है कि निर्मम कुम्हार की थापी से कितने रूपों में कूटी पीटी, हर बार बिखेरी गई किंतु माटी फिर भी तो नहीं मिटी। इसका मतलब क्या है? कुम्हार निर्मम मतलब कुम्हार इसको उस कुम्हार के अंदर में कोई माया कोई दया नहीं रहती है मिट्टी के प्रति। वो पूरी तरह से उसको थापी के जैसा एक थापी ले लेता है, जैसे हम लोग कपड़े को कूटते हैं, उस मिट्टी को वो पीट पीट कर एक अलग रूप देता है, उसको कूटता है, उसको पीटता है। ठीक है, हर बार वो बिखर जाती है, बिखेरी गई है। ठीक है, तो वो क्या करता है, उसको वो क्यों निर्मम तरीके से वो पीटता है? बर्तन बनाने के लिए। तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, कुम्हार मिट्टी से बर्तन बनाना बनाता है, ठीक है, और यह निर्मम होकर मिट्टी को रौंद देता है। मिट्टी कष्ट सहन करती है बच्चों, बहुत कष्ट सहन करती है। कुम्हार नष्ट हो जाता है, परंतु कुम्हार उस काम को करता करता थक जाता है, हार जाता है, लेकिन मिट्टी कभी भी नष्ट नहीं होती है। ठीक है, उसका अस्तित्व कभी भी नष्ट नहीं होता है। ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं। आशा में निश्चल पल निश्चल पल जाएं, छलना में पड़कर छल जाएं, सूरज दम के तो तप जाए, रजनी ठुमके तो ढल जाए।
यूं तो बच्चों की गुड़िया सी भोली मिट्टी की हस्ती क्या, आंधी आए तो उड़ जाए, पानी बरसे तो गल जाए। ठीक है, क्या कहते हैं कि आस, जो एक आस होती है, जो एक होप होती है, आस में निश्चल पल जाए। ठीक है, इसका मतलब क्या है, मिट्टी अपनी आशा नहीं छोड़ती, कभी भी अपनी आशा वो नहीं छोड़ती, ये आशा में निश्चल रहती है। कभी वह धोखा खाती है लेकिन कभी किसी को धोखा नहीं देती है। ठीक है, मिट्टी लाखों मुसीबतों को सहती है बच्चों। सूरज की किरणें मिट्टी को पूरा तपाती हैं, फिर रात की ओस की बूंदें बरसा कर भी ठंड से भी मिट्टी को परेशान करती हैं, है ना। कभी कभी बच्चे क्या करते हैं, मिट्टी से बने हुए गुड़ियों से खेलते हैं, कभी उस गुड़ियों से वो बेफिक्र रहते हैं। जब उनका मन करता है उस मिट्टी को अपने सीने से लगाते हैं, उस मिट्टी से बनी हुई गुड़िया को वो सीने से लगा लेते हैं। और कभी जब बच्चे का मन नहीं होता है, जब वो अपनी धुन में रहते हैं, तो वो मिट्टी से बनी हुई गुड़िया को वो कहाँ फेंक देते हैं, उनको उसका भी ध्यान बिल्कुल भी नहीं रहता है। ठीक है, तो कुछ भी हो जाए बच्चों, कुछ भी हो जाए, किसी भी परिस्थिति में मिट्टी क्यों ना हो, मिट्टी उसी खिलौनों के बराबर है। वो आंधी से भी उड़ जाती है, आंधी आती है तो उड़, उड़ जाती है और बरसात में पूरी तरह से गल जाती है। ठीक है बच्चों, यहाँ तक समझ में आ रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। उनचास मेघ उनचास पवन, अंबर अवनी कर देते सम, वर्षा थमती आंधी रुकती, मिट्टी हंसती रहती हरदम। फसलें उगती फसलें कटती, लेकिन धरती चिर उर्वर है। सौ बार बने सौ बार मिटे, लेकिन मिट्टी अविनश्वर है। ठीक है, देखिए बच्चों यहाँ क्या कह रहा है कवि। कवि कह रहे हैं कि कितने ही मतलब मिट्टी के सामने उनचास तरह के बादल आए, उनचास तरह की पवनें चले, क्यों ना किसी भी तरह की पवनें क्यों ना आए, वर्षा थम भी जाती है, रुक भी जाती है, आंधियाँ भी रुक जाती हैं, चारों तरफ हाहाकार भी हो जाता है, तब भी मिट्टी हमेशा हंसती और मुस्कुराती ही रहती है बच्चों, है ना। मिट्टी अपना काम करना नहीं छोड़ती है। मिट्टी को जिस कार्य को अपनी तरफ से उसे करना है वो अपने निरंतर उस कार्य को करती रहती है, वो कभी भी हार नहीं मानती और अपने विश्वास को टूटने नहीं देती है। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नहीं, यहाँ क्या बोल रहा है, फसलें उगती फसलें कटती। हाँ, तो इसका मतलब क्या है, इस मिट्टी में फसलें उगती हैं, मिट्टी लगातार फसलें उगाती हैं। ठीक है, सौ बार बने सौ बार मिटे, मतलब सौ बार बनती हैं और सौ बार मिटती हैं, फिर भी मिट्टी ज्यों की त्यों ही रहती है, क्योंकि उसका जो विश्वास है वो का, वो बहुत ज़्यादा अटल है। ठीक है, एकदम टिका हुआ है, वो टूटने नहीं देती अपने विश्वास को। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे देखते हैं। मिट्टी में स्वर है, संयम है, होनी अनहोनी कह जाए, हंसकर हलाहल पी जाए, छाती पर सब कुछ सह जाए। यूं तो तासों के महलों से मिट्टी की वैभव बसती क्या, भूकंप उठे तो ढह जाए, बाढ़ आ जाए तो बह जाए।
बच्चों, मिट्टी में स्वर है यानी आवाज़ है, कोई भी होनी या अनहोनी हो जाए हंस कर वो सबका सामना करती है, है ना। और अपनी छाती पर वो सब कुछ सह लेती है, हर कष्ट को सह लेती है, बहुत सारे कष्टों को वो सहती है, है ना। उसके बाद क्या बोल रहे हैं कवि? कवि कह रहे हैं कि भूकंप में ये मकान टूट गिरते हैं, मिट्टी के बने हुए मुकाम, जब भूकंप आता है पूरी तरह से पूरी पृथ्वी हिल जाती है बच्चों, तो बने हुए मकान जो है वो टूट के गिर जाते हैं। और बाढ़ भी क्या करता है, सब कुछ बहा के अपने साथ मिट्टी से बना हुआ, हर मिट्टी से बनी हुई जितनी भी आकृतियाँ हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, वो सब बाढ़ में बह जाती हैं। और मनुष्य को अंत में बस बोलने को एक शक्ति मिल जाती है, मनुष्य बस बोलने भर रह जाता है और कुछ नहीं कर पाता, है ना। चलिए उसके बाद क्या बोल रहे हैं कि मिट्टी की महिमा मिटने में मिट मिट हर बार संवरती है, मिट्टी पर मिटती है, मिट्टी को रचती है, है ना। तो चलिए मिट्टी की जो महिमा है उसके बारे में जानें। क्या है कि उस मिट्टी को सरस्वती का वर मिला हुआ है, ठीक है। तब विधि का जो विधान है वो नष्ट गया, नष्ट हो गया। कवि अनूठी रचनाएं रचा कर मर जाता है बच्चों। कोई भी कवि जब अपनी कविताएं बनाता है, बनाता बनाता रचनाएं करता करता एक ना एक दिन तो वो मर ही जाता है, परंतु आपके सामने क्या रह जाती है? उसकी बनी हुई रचनाएं। वो कभी भी नहीं मरती हैं, वो हमेशा हमारे जीवन में, हमारी ज़िंदगी में ज़िंदा रहती हैं और हम उसे देखते हैं, उससे पढ़ते हैं, उससे ज्ञान प्राप्त करते हैं, एक सबक सीखते हैं, ज़िंदगी में एक ना एक सीख हमें सीखने को मिलती है कवियों की रचनाओं से। उसी प्रकार मिट्टी भी है, ठीक है। मिट्टी भी उसी प्रकार गल ज़रूर जाती है, लेकिन उसका विश्वास कभी भी नष्ट नहीं होता है, ठीक है बच्चों। तो बच्चों कवि हमें यहाँ विश्वास के साथ रहने के उपदेश देता है। जैसे मिट्टी अपने ऊपर विश्वास के साथ रहती है कि मैं कभी नहीं मरूंगी, मेरा अस्तित्व कभी ख़त्म नहीं होगा, उसी तरह एक मनुष्य को, एक मानव जाति को भी अपने ऊपर विश्वास रखना चाहिए, ठीक है। हमेशा अपने अंदर दृढ़ संकल्प लेके रहना चाहिए कि मैं हार नहीं मानूंगी, मैं अपने कर्मों से मैं अटल हूँ, मैं अपने हर कार्यों पर अटल हूँ, अपनी जुबान पे अटल हूँ, मैं कभी भी पीछे नहीं हटूंगी। जिस तरह से मिट्टी को अपने ऊपर पूरी तरह से विश्वास है, विश्वास पे वो अटल है, उसी तरह मनुष्य को भी अपने मन के विश्वास पर अटल रहना चाहिए। कविता का हर शब्द बच्चों हमारे दिल में एक नया उत्साह और खुशी पैदा करता है। प्रस्तुत जो कविता आपने पढ़ी अभी कि मिट्टी की महिमा, इस कविता को पढ़ने से एक एक पंक्तियों में इतने अच्छे अच्छे जो शब्द दिए गए हैं बच्चों, उससे हमारे जीवन में, हमारे दिल के अंदर, हमारे मन के अंदर एक उत्साह और खुशी पैदा होती है कि नहीं, हमें भी एक मिट्टी की तरह अपने संघर्ष भरे जीवन में लड़ना है और अपने ऊपर विश्वास बनाए रखना है। तभी एक हमारी भी महिमा को गाया जाएगा, देखा जाएगा, समझा जाएगा, जैसे एक मिट्टी की महिमा को आज हम इस कविता के द्वारा पढ़ रहे हैं।
ठीक है बच्चों बच्चों आप लोगों की कविता यहीं समाप्त होती है। कैसी लगी आपको कविता? कविता का अर्थ समझ में आया कि नहीं आया? आपको इसका सारांश कैसा लगा? मैंने मैंने तो पूरी, पूरा का पूरा प्रयास किया है आपको कविता को अच्छी तरह से समझाने का, एक एक पंक्ति को समझाने का। आशा करती हूँ कि मेरे द्वारा बनाई गई ये video आपको पसंद आई होगी। अगर आपको video बच्चों पसंद आई है तो आप video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि हर एक बच्चा, हर एक स्टूडेंट इस video के अर्थ को अच्छी तरह से, इस कविता के अर्थ को अच्छी तरह से जान सके, समझ सके, ठीक है, और अपने एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर सके, ठीक है। तो बच्चों video आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको video अच्छी लगी तो video को like करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप चैनल पर नए हैं बच्चों तो चैनल को subscribe कर दीजिए, subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है। तो बच्चों इस कविता की जितने भी अभ्यास कार्य हैं मैं नेक्स्ट video में आप लोगों के लिए लेके आऊँगी। मैं जो भी पढ़ाती हूँ, जो भी समझाती हूँ, उसके सारे वो जो सॉल्यूशन है, जितने भी अभ्यास अभ्यास कार्य रहते हैं, मैं उसको भी कराना ज़रूरी समझती हूँ, ताकि एक बच्चे का पूरा का पूरा कार्य पूरा हो सके। ठीक है बच्चों, मैं परमजीत video में अंत तक बने रहने के लिए, video को पूरी तरह से देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ। आज की video में बच्चों इतना ही था। अभी तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.